तुम्हारा स्वागत है मुझे लेसाड के अतीद के बारे में और जानकारी चाहिए लूइस मुझे और इंफॉर्मेशन दो पहले ये बताओ, मैं अपनी बेटी से का मिल सकता हूँ मैं कहता हूँ को करो और मैं लेसाड को डिस्मिस करवा दूगा हमारे बीच कोई नहीं आएगा नाच्चा मेरे दो अफिसर्स पारे गए उन एंकॉंटर से सिर्फ दो लोग संदा वापस लोटे लेसाड उसकी पार्टनर और ये पूरो अपरिशन उसने प्लान किया था बेदर होगा तुम लेसाड से दूर रहो तुम्हें मदद की जरूरत है विक्टर अपने मुश्किलों का सामना करना सीखो विक्टर विक्टर आपसे मिलने मिस्टर विक्टर आए है तुमने कभी सोचा है विक्टर ऐसा क्यों हुआ कोई अपना बाप नहीं चुन सकता तुमने के विक्टर उसकी जेगे कुदको रकर देखो क्या वोइस ब्रेक हो रही है वोइस ब्रेक हो रही है यह तुमने में कुछ थिखा से किवाइड अपना क्योण में विक्टर कुमनि कुछ तुमें के बूलग्या कर रहे है। मैं क्या हो क्या अट्टर वह डरा है। वह क्या हो रहा है विक्टर आग वाग इसज़ दो आपने एक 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 और वाहाँ आप दो आप दो आप दो दो आप दो आप अप विक्टर खुछ तो बोलो को मीचे अक्केले हो वहां अधेरा है क्या हो रहा है तुम्हें वो मिल गया यह वही है यवह क्यों है यवे यह यह वो सदने क्लोस नहीं है तेट्श शुछ है यह तो किन्या नहीं है जर्श करो दो विक्टर यह तो खरेंगेरा श्रॉडश विक्टर तेस्त्स कोई से कुरूज दिफाए करने वाले हैं जल्दी करो वहां से बाहर निकलो तुम भी चलो ना इंपोर्टिन इविंट है वो बच्चे वो सडकें देखो मैंने डोनेशन दे दिया है लेकिन मैं बच्चें को नहीं जेल जबती मैं तुम्हार साथ जरूर चलता विक्टर लेकिन आज मैं बिजी है मैं अपनी बेटी के सब रहना चाहता हूं कोई बात नहीं बच्चे रूखो एक निच मैं टाही बांदने में माहिरो में ताही बांदना ब हाँ शायद अगली जरम में मेरा बॉइफ्रेंड होगा लेकिन क्या तुम वाकरी जाना चाहते हो एसे क्यों पोछ रही हो मैं जानती हूं बच्चों में तुम अपना अधीद देखते हो विक्टर लेकिन वहां टांग वे होगा और तुमारी प्यारी दनाज्चा भी वेक्टर अच्छा वह तुम आ गए ऐसे सेंटर्स देखकर तुम्हें अपना अतीत याद आता होगा ना मैं यहां आया क्योंकि मैं इनके लिए कुछ करना चाहता हूं तुमने सही का इनोंने कई बच्चों को सुधारने का काम किया है बदकिस्मति से कुछ लोग कभी नहीं सुधरते कुछ इतने जिद्धी होते कि हमने सुधार नहीं सकते और वो पूरी जिन्दगी गुना के रहा पर चलते हैं याद है आज का दिन कौन से हैं एक साल बुजर गया है हाँ एक साल पूरा हुआ पिशले साल इसी दिन तुमारी वज़ा से दो अफिसर्स मारे कहे थे और तुम ऐसे जी रहे हो जैसे कुछ हुआ ही नहीं कुछ कायर लोग थे जिन्होंने अपने मतलब के लिए लुईस का इस्तेमाल किया सोचा नहीं तो तुम इतना गिरोगे तुम हमेशा से अन्प्रडिक्टेबल रहे और ये साल जब मेरे लिए काम करते थे तुम्हें पदा होना चाहिए जब किसी पर इल्जाम लगाओ तो साबित करना आना चाहिए टाइम मिले तो इसे सुन लेना और आटेंशन मत लेना मेरे पास दूसरी कॉपी है मुश्य पंगा मतलो तुम नहीं चानते मैं क्या कर सकता हूँ संभल कर तो तुम्हें रहना चाहिए टैंग वे अगली बार अकर मेरा रास्ता काटा तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं अब समाज आया आखर उसने तुम्हें छोड क्यो दिया विक्टर उसे गनूर मारो तुम मेरे साथ चलो महीं चल सकता कई मुझसे कोई गल्ती न हो जाए अब फजने कोई गल्ती तुम्हें तुम्हें ठाए नहीं घ्लती एलती चाहिए पड़ने पड़ने कहले पते हमारे करे लिए फिनक में थी करेके कि पल्चि, और रहाँ है, लिए दिए रखा को हुआतो, तुछ कार रखा कि पल्चित है कि अबस्पटर रहीत है? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोज हो था कि मैं वस्तिमोल कर दो कर दो कर दो कि दो खिस्यूश्ट कुल सक दो थे ल॔ क्टो क्याओा बंक年前 कि OFी humor कि नपक रisp Crinaire कि वह जज़ हो था कि प्ड़कर्ड पक्ष्ट जह खिर जज़ुे इध आर भड़कर दो हएँ है हापी बढर देपार्थनर आपी बढर आपी बढर देपार्थनर चले विश्मान उओ सभस्य होग्व सो पेल्ट कर थे में अब तॉर नहीं रहें अप्टक क्मांडर टैंग वे का कॉल है कि रास्ता साफ है एक आदमी बाहर निकला है कमांडर हाँ वो निकल रहे है कमांडर चलो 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 जाओ प्रिषिया निकल्ट करुएष। प्रवार कर दोर दो झाएंगा जाइंगा है पर मैंने तुम्हें पेलो ही बताया खाना तुम चाहते क्या उटेंग वे क्या मैं इंटर्नल अफेस को गह दू कि विक्टर दारूपी कर ड्यूटी पर आता है उसे सेस्पंट करना ही काफी है देखो लुइस तुम ये सारी बाते नहीं समझ भाओगे जितना कहता हूं सर्फ उतना करो और कोई सवाल मत पूछो मुझे बस ले साड के बारे वे जानकारी दो आप अपोगा अपने जगे पर है तार्गेट पांच फिरिट वे सामने आना चलिए सब लग भी याग एक सिगरिट पी कर राता मैं बहुत अच्छे विक्टर, की बेर आप तो आज विक्टर से किस बात पर बहस हुई? पता नहीं नाच्चा, मैंने उसका स्वागत किया तो वो खामका मुछ पर नाराज हो गया और भड़ा गया, ये उसकी आदत है जरूर तुमने ही पहले उसे कुछ कहा होगा नहीं, तुमने उसे छोड़ दिया, अच्छा किया आने के लिए शुक्रिया, हम साथ पियेंगे क्यों सिवन, तुमने दवाई लेली? हाँ डेट, लेली हमने सारी लेली? हाँ डेट हाँ अच्छी ही बाते बतानी हैं, ओकी? ठीक है, चलो बच्चो, जैसा बोला वैसे ही करना, समझे? सब एक साथ रहना इस बार कोई बहाना नहीं चलेगा, समझे? उखोल मैं दो मिनिट में आता हूँ तुम ही क्या कर रही हो, हमें यहां से भागना होगा तुम पागलों हम पकड़े जाएंगे, हमारा यहां से निकल पाना मुश्किल है चलो, चल्दी करो नहीं, अगर पकड़े गए तो वो लोग बहुत मारेंगे मैं तुम्हें लेने, जरूर लोटोंगी तुम्हें रहां पयात्तुमा ब़पन्त घ्लो, वो डोछो तुम्हें तुम्हें ही अगर मिन Schon आज हमारे आन्यूल स्पगेटिक डिनर की बारवी सालगेरा पर आप सब का स्वागत करते हुए, मिझे बेहत खुशी हो रही है अब बिल्कुल बग जाया किये बिना मैं आज की चीफ गेस को इन्वाइट करती हूँ, कमांडर मौरिस टैंग वे, प्लीज यहां आईए और दो शब करिये थैंक यू वरी मच्छ जैसलीम दोस्तों यह मेरी खुश नसीबी है, पिछले पांच सालों से मुझे एआएम के लिए काम करने का मौका मिला है और मेरे साथ साथ मौन्ट्रियल पीडी भी इस नेक काम में एएआएम के साथ है यह बताते मुझे बहुत खुशी हो रही है, मेरे अजीज दोस्त और बॉस यहां मौजूद है, माग पिछे जैसलीन और मुझे हम दोनों को लगता है पिछला साल बहुत अच्छा गुजरा हमने कई ने इनिशियेटिव शुरू किये और हमारे स्टाफ और वॉलेंटियर्स कई मेनत के बल पर हम टार्गेट्स अचीव करने में सपल रहे मैं उनके बारे में आपको सारी डेटिल्स दूगा लेकर उससे पहले में एक बात पर आपका ध्यान आकरशित करना चाहूँगा पिछले साल जितने राहभट के बच्चों को AIM ने सहरा दिया है उनकी संख्या पिछले सालों से दो गुना है आखर इससे हमें क्या पता चलता है हेई डांटे फाली में तुम्हारी लिली टेट से बात हुई थी क्या नहीं तो क्यों क्या हुआ उनकी समस्या दिन पर दिन पेचीता होती जा रही एक तदर से लिए हमारे समाज का आईना है अखर जिम्मेदार शेहरी होने के नाते हम इन सब बच्चों को किस तरह का भविष्य देने वाले जाहिर है यह प्रावलम एक दो दिनों में सुलजने वाली नहीं आज हम यहां इसलिए खटा होगी है टाई प्रावलम लावलम लावलम लावल लावल है और माडम, कैसे है राज्जा, च्या विक्टर तुम्हारे साथ है? विक्टर, वो यूज सेंटर में नहीं है, तैंग विए सुई थी, वो एंज्जो से चला गया है, तारीख याद है, जेसिंद, शिट, मैं देखती हूँ, क्या चाहिए, विक्टर, मैंने इड्जेक्ट उसी वक्त कॉल किया है, जब तुम्हारा जन हुआ था, अगर मैं तुम्हें जानता हूँ, तो तुम इस वक्त उस होटल में बैटे हो गए, हम एक जैसे हैं, विक्टर, तुम और मैं हम दोनों पश्तावे में चल रहे हैं, हम दोनों में बस एक ही बात कॉमन है, सरनीम, तुम मुझे कभी नहीं जान सकते हो, हर साल उसे दिन हमारे पुराने घर जाता हूँ, लेकिन कोई फाइदा नहीं होता, जो हुआ उसे बोल जो वित्यर, सिंदगी में आके बढ़ो, कीज़गी में जाने थाइदा नहीं है। बच्तावे ले वाइदा उन्यव में बाताव लगा है। जो है, चोहां है। मेरी बेटी, मिरियम कमिंग्स, वो कई दिनों से लापता है मुझे माफ कीजे मिस्टर एमर्सन, मैं समझ सकता हूँ आप पर क्या भीत रही है यकी मारियम पूरी कोशिश कर रहे है आपके डिटेक्टिव अब तक उसका पता नहीं लगा पाए है मैं जानता हूँ ये मुश्किल है, लेकिन होसला रखिए और भरुसा कीजे क्या कहा भरुसा करूँ, तुम्हारी बेटी को ही कभी अगर कमांडर इजासत दें तो मैं कल आप से मिलने आ सकती हूँ हो सकता है इसके बारे में आपको कोई नई जानकारी मिल जाए लिए लिए हॉँ शुचाः पापस चाल हॉँचाः पास चाल ये आपैуже खाल रåsk वर लग अपको लग्ता है तो वो मिल जाएगी कौन मिरियन एमर्सन की बेटी हां मिलेगी लेकिन वह नहीं उसकी बॉड़ी मेरेगी कमांडर मैं अकेली चली जाओंगी ने ने मैं तुम पर गर्व है थांक्स कमांडर ठीक है कोई प्रॉब्लम है नहीं इमर्जन्सी काम आ गया है तुम मेरा एक काम करोगी क्या तुम सिमोन को घर ड्रॉब कर दोगी इसकी वीलचेर कैसे उतारनी है वो तुम्हें संझा देगा को अगे हैं एक ड्रॉब्लम है बढ़ नां अगे थी यह थांग टैसी के पैसे दोंगा ओए बाद बिलते हैं रांगे थीख ए थैंक्स थांग आल अगे बाई बाई संभोल में निकल रहूं क्या यह आज के फंक्शन के फोटो रहा है जैंग देख से नहीं प्रॉब्लम कोई बात नहीं और वो लेली जेट उसकी कोई प्रॉब्लम है तुम्हें ऐसा को लगा तुम उसके बारे में पूछ रहे थे आप नहीं सब ठीक है कल मिलते हैं ओके गुड़नाइट कियो से प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम मुघ्णि प्रॉब्लम कोई प्रॉण धुम्हें। कि किकूण थे खुछ मैं ठुड़ने हैं आपके प्रॉण remoर्स गूचे यह समाएका एे लिए कुम्हें एे टूछें रिंदे मुट luxuin बाता कि … कि किकुम्हें है क्या चाहिए यहां से गुजर रही थी सोचा तुमसे मिलती चलूँगा मुझे बात नहीं करनी है विक्टर सीरियूसली यार तुम यहां अपने बर्दे के दुन तुमें संधेरी कमरे में क्या कर रहे हो तुम नहीं समझागी क्या समझना है समझनी जैसा कुछ भी नहीं है जो बीद गया सो बीद क्या हम कुछ भी कर ले वो सब बदल नहीं सकते हैं खुद को दोशी मानना बंद करो विक्टर तुम्हारा कोई दोश नहीं है यहलो आपी बते हैं पुरानी डिजाइन वाली कीचेन नहीं मिली क्या फो खात्म हो गई थी यहीं से बैटलग शुरू हुआ था है न सब भूल जाओ विक्टर देखना अच्छे दिन भी यहीं से शुरू होंगे थैंक्स जैसें कोई बात नहीं तुम्हें समझाने के अलावा मेराज कोई और प्लान नहीं था हम पार्टनर्स है विक्टर और आखरी दम तक रहेंगे पार्टनर्स अब चलो पार्टनर्स अब चलो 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 करता है मैंने उसका नम बता दिया है, मैं सच में नहीं जानता संटा क्लॉस कौन है, अब पस करो और मुझे खोल दो मुझे बता तुम क्या चाहते हो, तुम बस बोलो मैं करने को तयार हूँ उससे मिलने के लिए बनो हाई, हमें अर्जेंट मिलना होगा, कल दोपार को चार बज़े शॉप में, ओके प्लीज मेरा एक बेटा है, जो डिसेबल है, उसे मेरी जरूरत है, प्लीज ऐसा मत करो, मैं तुम से अपनी जिन्दगी की भीग पांगता हूँ मुझे माफ करदें ना, सिमोन हुआ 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 यह तो शुरुवात है, हम तुम्हें ब्रेकफरस्ट के लिए बाहर ले जा रहे हैं येस सर, आज तुम वियाएपी हो, वेरी इंपोर्टेंट पागल हेई जेसिंद, कल के लिए शुक्र गुजार हूँ तैंक्स पार्टनर, तुम बहुत दर्यादिल हो, लेकिन मैंने ये कच्रा खाना बंद कर दिया है ठीक है, लेकिन ये बॉक्स कहां से आया है मुझे नहीं पता, आज सुभा ये शायद कोरियर से आया है इसे रहने दो ना, वापस आकर कोल ले ना ये मेरा है, मैंने इसे अपनी बीवी के लिए ओनलाइन ओर्डर किया है क्या हुआ कोई प्राब्लम होई क्या वारलेस पर मेसेज आया है एक लड़का बेकरी के पीछे कच्छे के डिबे में खाना धून रहा था तो उसे कटासर मिला शेट, कहां मिला? यहीं पीछे की गली में मिला है और कुछ बदा चला? मरने वाला इंसान टैंग को है मौरिस टैंग वे? ओ नो, यह तो बुरी ख़बर है, तुमने सही सुना न? हाँ, बलकुल सही सुना बहुत कड़बड हो गई किसे मिला पसा? मेरी गल्फरेंट उमर में मुझसे छोटी थी जब मरियम का जन्म हुआ तब मैंने उसे अपनाने से इंकाह कर दिया उन दिनों मैं फोटोक्राफर का काम किया करता था और कभी कोकीन के तो कभी हेरोईं के नशे में चूर हैता था लेकिन उसका कैंसर हम दोनों को पास लिया है हाँ बिमारिया अपनों को अकसर करीब ले आती हैं मैंने वादा किया था कि मैं मेरियम का ख्याल रखूंगा मैं अच्छा बाप तो नहीं लेकिन कोशिश कर रहा हूं पर अप मुझसे बात करने के लिए आपका शुक्रिया मिस्टर एमर्सन मुझे दो दिन का वक्त दीजे मैं आपसे कोई दावा तो नहीं करूंगी लेकिन पूरी कोशिश करूंगी मुझे उमीद तो नहीं है लेकिन तुम पर मैं भरोसा कर रहा हूं यह पेंटिंग आपने बनाई है मेर्यम को फोटो निकालना बहुत पसंद नहीं है पता नहीं देखकर क्या करेंगी एक्स्क्यूस में नहीं है हां बोलो अब कि— मुण एक करेंड चलम तुम्हें पता है कच्छे में खाना रूंकर जीने को क्या कहते हैं इसे कहते हैं डंस्टर डाइविंग हाँ हाँ मुझे पता है तो उस लड़की ने क्या कहा उसने कहा वो और उसकी सहलियां हर रोज यहां बेकरी से फेंके भी पेस्ट्रीज खाने आती हैं हर किसी को यह स्पार्ट पता है मतलब खुनी जानता है कि किसी ने किसी को इसर मिलेगा और शायद वो यही चाहता भी था हां लेकिन सिर्फ सर ही क्यों कैमरे में ज़रूर कैप्चिर हुआ होगा इस एरिया में कोई कैमरा नहीं है आसपास के कैमरा चेक कर लेते हैं कि तुम्हें कुछ पता चला कि टैंगवे का कटा हुआ सर किसने पहचाना था कि मुझे तो अभी भी अकीन हो रहा है कि सबसे पहले किसमें देखां ब्राउन ने क्यूंकि वह सबसे पहले यहां पहुंचा था ब्राउन टैंगवे के साथ काम कर चुका है मतलब होनी ने हो सकता है खुन यही ते ही रहता होगा तो बाग की की बॉड़ी कहा है है नो मुसीबत सामने से ही आ रही है हम जैसंथ विक्टर चलों अंदर चलते हैं यह केस हम सब के लिए टॉप प्रेयरिटी पर होगा विक्टर बोला सकता हूं न अवकोर्स टैंगवे हम में से एक था जब कोई गुनागार पुलिस पर हाट डालता है तो वो हमारे पूरे सिस्टम को चैलेंज करता है उसे हमें पकड़ना होगा हम उसे पकड़ने की पूरी कोशिश कर रहे हैं मौरिस टैंगवे सिर्फ एक पुलिस आफिसर नहीं था उसने पूरी जिन्दगी स्ट्रीट गैंग्स और क्राइम के खिलाफ लड़ने में बिताई है किसी ने उसका सिर काट लिया यह हम पर तमाचा है हमें उसे सजा दिलानी होगी इतने बड़े आफिसर का सर काट के खुन ही कोई मेसेज देना चाहता है अगर ये खुन काम की वज़े से हुआ है तो हमें फाइल्स में सिकलो मेल सकते हैं मुझे उनका एक्सिस चाहिए ये काम नाज्या फर्नांडीस से बेतर कोई नहीं कर सकता तुम्हारी मदद के लिए मैं दूसरे केसे से उसे हटा रहा हूँ हालेकेन बात ऐसी है कि क्या हुआ तुम्हें कोई प्रॉब्लम है नहीं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे मैं तुम्हारी फाइल पढ़ चुका हूँ विक्टर जानता हूँ टैंगवे और तुम्हारे बीच प्रॉब्लम रही है लेकिन तुम हमारे बेस्ट डिटिक्टिव हो यह केस मैंगनोटा के बाद सबसे फेमस केस होगा मीडिया को तुम्हें समाल नूँगा पर नहीं चाहता कि प्रेशर के वज़े से इन्विस्टिगेशन पर असर आ है मुझे वो खुनी चाहिए पेपर वॉक बिल्कुल नहीं कोई भी जरूरत हो तो डिरेक्टली मुझे कॉल करो समझ गया ठीक है शायद तुम्हें मेरी बातों का यकीन ना हो और वो इतना बुरा इंसान नहीं था बीवी के मौत के बाद अपने डिसेबल्ड बेटे का ख्याल रखना आसान काम नहीं है ये काम किसी पागल का है या फिर कॉप किलर का हो सकता है कोई माफिया गैंग हो स्ट्रीट गैंग हो या बाइकर्स सारे खबरियों को काम पर लगाओ कुछ भी करो लेकिन टैंग वी के खुनी को पकड़ो वो भी जल्द से जल्द मैं आपको निराश नहीं करूँगा देट्स वाइन क्योंकि वील्चेर पर बैठेक मासूम के लिए हम इतना तो करी सकते हैं नाज्जा तो मैं कॉल करेगी आखरी बार टैंग वे को उसे नहीं देखा था करें देखा दो हम देखा था हुआ पो जस ज उनब बगन सेज़न वाँ. जसे बेङ़ने बगन मुः वोत्य्षी बगना चाष्द! जस भ्साया घण हरतीे हमि मैं जो जो फिर स्वार्णी तरह वाला प्सक्राइब वाली लिए अप्सक्राइब वेक्टर अब ये क्या है ये पेंटिंग खोने ने बनाई है हाँ लुइस चिक करो बेकरी के ऊपर कोई सर्विलिंस कैमरा है क्या और फोटोग्राफर कोई वेज ने थैंक्स बाई अब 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 कर अब कर अब कर अब कर अब कर अब कर अब है जल्दी चलो प्लीज तुम्हें किसी को कॉल करना है तुम्हारी पेरेंट्स या पॉलिस नहीं पॉलिस को बिलकुल कॉल नहीं करना कहां जाना है बताओ मैं छोड़ दूंगा मतलब उसने तीन नौ को ग्रफिटी बनाना शुरू किया और तीन बाइस को खत्म किया तुमने बागी क्यामरों का फोटेज चेक किया शायद उसने कपड़े बदले हूं नाहीं अभी तक नहीं ओबुट की टीम चेक कर रही है इसके हाइट कितनी होगी मेरे मेरे ख्याल से पांच पीट दस इंच फिर से एक बर प्ले करो पास करो यह क्या कर रहा है कहना मुश्किल है आगे कैमरा नहीं है शायद वो टैंग वे का सिर डब्बे में डालने गया होगा एक बर फिर से प्ले करो यह लाइट की ऐसी है मुझे तो फ्लाश राइट लग रही है शायद ग्राफिटी की फोटो ले रहा हो जेसिंद्स आखिर उसने उसका सर क्यों काटा क्या चताना चाहता है कुछ समझ महा रहा है यहां देखो विक्टर आएसस के काम करने का तरीका भी बिल्कुल ऐसा ही है नहीं वो दुश्मन को उक्साने के लिए करते हैं यह उनका काम होता तो सिर को ट्रॉफी की तरह प्रेजेंट करते कच्रे के डबे में नहीं डालते और इन सबका वीडियो बनाकर टेलीकास्ट करते यह उनका काम नहीं है मैं जानती हूँ यह पढ़ों किईष इसके मताबिक हमारा सिर हमारी पहचान होता है और इसे कलम करके एक तरह से वो विक्टिम की पहचान को ही छीन लेते हैं मतलब खोनी ने टैंगवे को जानवर की तरह मा रहा है पता नहीं टैंगवे ने क्या किया था लेकिन कोई ना कोई उससे बहुत नफरत करता था हम अपने आदीद से बच ही नहीं सकते लेकिन ये सांटा हैट क्यों इसका क्या मतलब है तुम जिसका केस इन्विस्टिगेट कर रहे हो उसे ही जान से मारने की धमकी दी मेरे पास यह सवाल पूछने के अलावा कोई रास्ता नहीं कल राट जब उसका खून हुआ उस वक्त तुम कहा थे हमारे घर पर था सच में? डिनर करने के लिए आया था और राट को वहीं रुक गया था हमारे बस्ता ट झाल झाल झाल